चावल के आटे का इतना बढ़िया नाश्ता जिसको आप पंद्रह दिन तक स्टोर कर सकते हैं, बनाने में है आसान। Welcome है आपका Samad's Kitchen में। चलिए बनाते हैं नाश्ता। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो छोटे चम्मच मूंग की दाल, उसको धो लेंगे और धोने के बाद इसको हम दो घंटे तक भिगो कर रख देंगे। तो यहाँ पर दाल भीग चुकी है और इसका मैंने पानी निकाल दिया है। और अब हम लेंगे एक बॉल में एक कप चावल का आटा और ये जो दाल हमने भिगोई थी वो कुटी मिर्च आधा चम्मच और एक कुटी हुई हरी मिर्च है और ये है अदरक का पेस्ट एक चम्मच छोटा और ज़ीरा है एक चम्मच। इसमें डालेंगे हींग एक चौथाई चम्मच, नमक टेस्ट के हिसाब से यानी कि एक चम्मच और कटे हुए करी पत्ते, धनिया डाली है कटी हुई इसमें एक टेबलस्पून और एक टेबलस्पून इसमें डालेंगे तेल। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी नाश्ता बनने जा रहा है ये, जिसको आप स्टोर कर सकते हैं। अब यहाँ पे लिया है मैंने खौलता हुआ पानी, बिल्कुल गर्म पानी लेना है आपको, ठंडा पानी मत लीजिएगा वरना तो चावल का आटा गूंधेगा नहीं। तो आधा कप पानी जिसको बहुत अच्छी तरह से खौलाना है और फिर इसमें डाल देना है। तो हाथ मत डालिएगा, इसमें चम्मच से ही मिलाइए भी और इसको 10 मिनट के लिए रख दीजिए। तो 10 मिनट हो गए हैं, अब हम आटा गूंद लेंगे। तो बहुत टाइट हमें आटा गूंदना है, तो इसलिए शुरुआत में पानी बिल्कुल ज़्यादा ना डालें। इस तरह से इसको हम टाइट डो लगा लेंगे। तो ये आटा हमारा तैयार हो गया है और अब हम इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। और अब इसको बेलना थोड़ा सा ट्रिकी है, तो हम चिपकता है ये। तो एक प्लास्टिक शीट ली है, उसमें थोड़ा सा तेल लगा देंगे और इस लोई को रखेंगे और ऊपर भी उसका हल्का तेल लगाएंगे। और किसी भी बोर्ड की मदद से या फिर कोई भारी बर्तन की मदद से आप इसको ऐसे फैला दीजिए। तो बेसिकली हमें इसको बेलना है, इस तरह से आसानी से मिल जाता है ये। और अब हल्के से बेलन से और बढ़ा लेंगे, तो अपने हिसाब से पतला या मोटा आप रख सकते हैं इसको। और अब साइड के जो किनारे हैं उनको निकाल देते हैं और इसको अब हम मनचाहा शेप दे देंगे। तो यहाँ पे मैंने इनको ट्रायंगुलर शेप में काटा है। तो इस नाश्ते को आप बना करके रख सकते हैं, चाय के साथ के लिए बढ़िया नाश्ता है। पंद्रह से बीस दिन तक आराम से रहेगा ये। तो यहाँ पे मैंने तिकोना शेप इसको दे दिया है और इस तरह से हम चाकू की मदद से इसको निकाल लेंगे, क्योंकि ये चावल के आटे का है तो ये थोड़ा सा टूटता है, संभाल के निकालेंगे। और सारे कतले काटने के बाद इनको हम फ्राई कर लेंगे और जो बाकी बचे रह जाएं उसको आप फ्रिज में रख दीजिए। तो फ्रिज में रखने से ये आसानी से फ्राई हो जाएंगे और टूटेंगे भी नहीं जल्दी। तो इस तरह से इनको गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना है, मीडियम टू लो आंच पर। बहुत हाई फ्लेम पे इसको फ्राई नहीं करना है।
और बहुत टेस्टी ये स्नैक बनकर तैयार हुआ है, ज़रूर बनाइएगा और अपना फीडबैक कमेंट में आप शेयर कर सकते हैं मेरे साथ। तो जब ठंडा हो जाए तब आप इसको स्टोर करिए, गरम-गरम में मत रखिए, नहीं तो ये बिल्कुल सॉगी हो जाएगा, यानी कि सीज जाएगा। तो बिल्कुल पूरी तरह से ठंडा होने के बाद किसी कंटेनर में बंद करके आप इसको रूम टेम्परेचर में रखकर 15 दिन तक आराम से स्टोर कर सकते हैं। I hope कि आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Keep watching Samad's Kitchen. Thank you so much.